नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे एक बार फिर से। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो एनालिसिस का एक और सेशन आपके लिए हाजिर है। आज के जो टॉप सिक्स स्टोरीज हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करेंगे mineral conservation and development amendment rules 2021। Basically 2017 का जो रूल था उसे थोड़ा अमेंड किया गया है। क्या नए नए कानून इसके अंदर आए हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। दूसरे फिर मिनरल से ही रिलेटेड है minerals concession fourth amendment rules 2021। इसमें भी देखेंगे कि 2016 का ये रूल था, इसमें भी कुछ कुछ चेंजेस किए गए हैं। बेसिकली जो माइनिंग सेक्टर ऑफ इंडिया है, this is a key to the Indian GDP और द इंडियन इकोनॉमी, तो उसको कहीं ना कहीं सरकार चाह रही है कि बढ़िया और स्मूथ काम वहाँ पर हो सके। तीसरा बात करेंगे एक इनिशिएटिव से, दैट इज द न्यूट्रिशनल या nutrition small village initiative under the umbrella of Poshan Abhiyan. Fourth पे हम बात करेंगे इंडिया स्वीडन का हुआ है इनोवेशन मीट और जानेंगे कि क्यों भारत के लिए स्वीडन ज़रूरी है। फिफ्थ एमपी लाइट स्कीम पे हम बात करेंगे, साथ ही साथ कुछ कुछ चीज़ें मैं इसमें आपको बताऊंगा कि इसमें क्या जो है रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं। And finally we talk about the Janjatiya Gaurav Divas, जो कि हर साल 15 नवंबर को जो है मतलब ऑब्जर्व किया जाता है। And 15 November is also the birth anniversary of the Birsa Munda, right. Finally MCQs for practice, तो बने रहिए मेरे साथ इस सेशन में, आपको काफ़ी मजा आएगा and this will going to help you a lot in your upcoming examinations. So सबसे पहली जो स्टोरी है दोस्तों वो है हमारी mineral conservation and development rules 2021। Basically amendment rules है। 2017 का जो रूल था उसको थोड़ा सा अमेंड किया गया है। किसने किया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने किया है, has notified the mineral conservation and development amendment rules 2021। अब इसमें कुछ कानून है कि जो ये मिनरल्स जो माइनिंग डेवलपमेंट रूल्स हैं ये किसके तहत, कौन से एक्ट के तहत इसे रेगुलेट किया जाता है, तो वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि this this all can be regulated by minerals development and regulation act 1957, mines and minerals, mines भी थोड़ा सा यहाँ भूल गया था, तो mines and minerals development and regulation act 1957 के तहत जो है इसे पूरा सेक्शन 18 में इसको पूरा लाया गया है, minerals conservation and development rules को। अब इसमें है क्या, बेसिकली कोई भी चीज़ें चलती हैं, आप काम करते हैं, आपको लूपहोल्स पता चलते रहते हैं, कुछ कुछ एनवायरमेंटल चेंजेस होते रहते हैं, उसके हिसाब से आपको अपनी पॉलिसी भी चेंज करनी पड़ती है। तो इसी वजह से कुछ अमेंडमेंट किए गए हैं जिससे जो माइनिंग सेक्टर है भारत का उसे सिस्टमेटिक, साइंटिफिक और बिल्कुल प्रोग्रेसिव इन अप्रोच में बताया जाए, साथ ही साथ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन भी ना हो और इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी देखने को मिले। तो कहीं ना कहीं there is a thin line of difference between the economic development and the environmental protection, right. अब समझ लेते हैं कि इसमें नए नए बदलाव क्या किए गए हैं, क्या अमेंड किया गया है। बेसिकली इसमें बोला गया है कि जो भी आ, सारा कुछ माइनिंग का जो सारा सिस्टम होगा उसे हम ड्रोन सर्वे के ज़रिए जो है हम दोस्तों क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। जस्ट अ मिनट।
हाँ, तो जितना भी हमारा माइनिंग का सारा काम होगा आ, उसको हम क्या करेंगे, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम या फिर ड्रोन सर्वे के तहत जो है काम पूरा किया जाएगा। और खासकर जो इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस है जो कि नागपुर में लोकेटेड है, वो इसको उसकी देखरेख करेगी। फिर क्या होगा कि जैसे कुछ भी अगर सबमिशन करना है तो माइनिंग एरियाज के डिजिटल इमेजेस को सबमिट करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी को जो है इसमें इन्वॉल्व किया जा रहा है, क्योंकि जैसे ही टेक्नोलॉजी इसमें इन्वॉल्व हो जाती है तो ऑपरेशंस जो होते हैं ना, ऑपरेशंस मैनेजमेंट, तो ऑपरेशंस जो होते हैं बहुत स्मूथ काम करते हैं। फिर उसके बाद जो भी मतलब बर्डन हो रहा है काम को लेके, उसको कोशिश किया जाएगा कि यार इसको पूरी तरीके से मतलब कम किया जाए, इसको हटाया जाए, ठीक। स्टेट गवर्नमेंट की इसमें मदद ली जाएगी। अब इसमें कुछ कुछ जो है पेनल्टीज के भी प्रावधान हैं, कुछ इस बार जो चेंजेस किए गए हैं उसमें उन्होंने पेनल्टीज भी डाले हैं कि अगर आप माइनिंग रिलेटेड है, जैसे मान लीजिए मैं मेरी एक कंपनी है जो माइनिंग सेक्टर में काम कर रही है, तो बेसिकली माइनिंग माइंस जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं कैप्टिव, एक होते हैं non captive, right. Captive mines क्या होते हैं, कैप्टिव माइंस मान लीजिए मेरी कंपनी है और मेरा काम है सिर्फ माइनिंग का, तो जो भी मतलब वहाँ से चीज़ें आ रही हैं, जो भी मैं माइन कर रहा हूँ उसको मैं बेच नहीं रहा, सिर्फ मैं खाली माइनिंग कर रहा हूँ। नॉन कैप्टिव में क्या होता है, प्रोड्यूस एंड सेल दोनों होता है, ठीक। तो इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी है और वो माइनिंग कर रही है, तो कुछ हो सकता है कंपनीज इसमें अपना फ़ायदा और बढ़ाने के लिए, रेगुलेशंस को तोड़ने के लिए, या जो भी लूप होल्स है कानून के अंदर में उस उसको देखते हुए उसका मिसयूज़ करने के लिए कुछ वायलेशंस करें। तो उसमें जो मेजर वायलेशंस के लिए आपको इम्प्रिजनमेंट, फाइन दोनों की पेनल्टी है। माइनर अगर छोटी मोटी कोई वायलेशंस आपने की है तो आपकी पेनल्टी थोड़ी सी रिड्यूस हो जाएगी, सिर्फ और सिर्फ आपको फाइन लगेगा, इम्प्रिजनमेंट नहीं होगी। और साथ ही साथ कुछ जो दूसरे जो अदर रूल्स हैं उनका अगर आप वायलेशन करते हैं तो पहले क्या था, डी क्रिमिनलाइजेशन की प्रोसेस थी, उसे डी क्रिमिनलाइज कर दिया गया है, क्योंकि अगर सभी चीज़ों में अगर आप जेल भेज देंगे तो बंदा काम को कैसे करेगा, कॉन्फिडेंस कैसे आएगा। साथ ही साथ सरकार का ये कहना है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस का ये कहना है कि इस तरीके के अमेंडमेंट के जो प्रोसेसेस हैं ना केवल ना केवल टेक्नोलॉजी को ही इन्वॉल्व करते हैं, साथ ही साथ जो भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का काम है उसको भी थोड़ा बेहतर करने की कोशिश करता है। मतलब this kind of amendment rules will produce more such kind of employment in Indian mine sector, right. So ये पूरा इसका प्रोसेस है, mineral conservation and development rules 2021। कुछ एक्ट वगैरह थोड़े से आपको ध्यान रखने हैं, चेंजेस मैंने आपको मोटा मोटी बता दिए हैं, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं, भारत के मिनरल रिसोर्सेज कैसे कैसे हैं। एक मेटलिक, नॉन मेटलिक, मेटलिक में ferrous, non ferrous, non metallic में फ्यूल, नॉन फ्यूल, फ्यूल में फॉसिल फ्यूल, न्यूक्लियर फ्यूल। तो इस डायग्राम को ध्यान से रखिएगा, जो लोग मेंस की परीक्षा, मुख्य परीक्षा लिखने जा रहे हैं, ऐसे ऐसे चार्ट आप बनाइए एनर्जी सेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए, देखिए आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, राइट। चलिए दूसरे पे बात करते हैं minerals concessions fourth amendment rule 2021। अब इसमें क्या किया गया है, 2017 का ये मिनरल कंसेशन रूल था जिसको अमेंड किया गया। अमेंड किस लिए किया गया? अमेंड इसलिए किया गया, अगेन मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने ही किया है। अमेंड इसलिए किया गया है ताकि इसमें एम्प्लॉयमेंट बूस्ट हो, इन्वेस्टमेंट आ सके, स्टेट्स का इसमें रेवेन्यू बढ़े। अब स्टेट्स सर इसमें कहाँ से आ गए, तो देखो कुछ इसमें मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस बता देता हूँ। बेसिकली होता क्या है, हमें मालूम है हमारे पास है तीन लिस्ट। कौन कौन सी लिस्ट? तीन लिस्ट। सबसे पहले कौन सी है? Union list, list one, then state list, list two, and then concurrent list, list three. तो बेसिकली जो ये सारा मिनरल्स जो लोकेटेड है, जैसे मान लीजिए झारखंड में एक माइनिंग मिनरल्स लोकेटेड है, तो वो तो झारखंड के स्टेट के बाउंड्री के अंदर आया ना। तो संविधान यह कहता है कि लिस्ट टू में जो एंट्री नंबर ट्वेंटी थ्री है वहां पर जो मिनरल्स लोकेटेड हैं वो उनकी बाउंड्रीज में आ रहे हैं, मतलब स्टेट गवर्नमेंट देखेगी। फिर लिस्ट वन जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का है, उसमें सीरियल नंबर अगर 24 को अगर आप देखेंगे, 54 माफ कीजिएगा, नॉट 24, 54 को अगर आप देखेंगे तो उसमें बताया गया है कि जो भी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में जो जो मिनरल्स आते हैं ऑफ शोर पे, जैसे कि समुद्रों में, ओशन फ्लोर्स के अंदर में, टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर में, कॉन्टिनेंटल शेल्फ में, वहां पर जो एक्सप्लोरेशन हो रही है उन सब का जिम्मा देख रेख किसका है? सेंट्रल गवर्नमेंट का है। तो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस का कहना है कि अगर हम इस तरीके के अमेंडमेंट रूल्स लेके आते हैं तो इससे जो राज्य हैं उनके जो रेवेन्यू है वो बढ़ सकते हैं, साथ ही साथ प्रोडक्शन भी इससे बढ़ सकता है, क्योंकि जब प्रोसेस स्मूथ हो जाती है, एफिशिएंट हो जाती है, तो ऑब्वियस सी बात है आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। अब नए रूल्स अब आपके क्या कहते हैं? नए रूल्स ये कहते हैं कि जो भी मतलब सेलिंग का काम है मिनरल्स का फिफ्टी परसेंट, वो अब कैप्टिव लीजेस को भी दिए जाएंगे। मैंने आपको बताया था कि कैप्टिव माइंस होते हैं, नॉन कैप्टिव माइंस होते हैं। कैप्टिव माइंस में क्या था, सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्शन का काम है। नॉन कैप्टिव माइंस में क्या है कि आप प्रोडक्शन भी कर सकते हैं और सेलिंग भी कर सकते हैं, लेकिन कैप्टिव माइंस में इस नए अमेंडमेंट के साथ बोला गया कि फिफ्टी परसेंट ऑफ मिनरल्स हम आपको दे सकते हैं, आप सेलिंग में जा सकते हैं, ताकि, ताकि जो है मतलब उससे चीज़ें बहुत अच्छी हों, प्रोडक्शन लेवल बहुत अच्छा हो वगैरह वगैरह। और इसमें कुछ और मतलब चीज़ें दी गई हैं, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बेहतर करने के लिए कुछ minimum area of grant for mining lease वगैरह, इन सब में कुछ पाँच हेक्टेयर था उससे चार हेक्टेयर किया गया है, ठीक, ये सारी चीज़ें इसमें जो है की गई हैं। इस तरीके की क्या कोई और इनिशिएटिव थी? तो यस, नेशनल मिनरल पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस को अगर आप देखेंगे तो उसको भी इसी तरीके से लाया गया था और बूस्ट करने की बात कही गई थी, लेकिन फिर मतलब प्रॉपर उसमें देखा गया कि कुछ ना कुछ लूप होल्स थे जिस वजह से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट वगैरह जो है वो इंक्रीज नहीं हो पा रही थी। तो that's why they, they bring the amendment in the minerals concession rules twenty twenty one. So this is the second story, इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, काफ़ी टेक्निकल है ये। थर्ड पे आते हैं हम nutrition, uh, nutrition small village initiative. तो ये जो इनिशिएटिव है किसके अंदर है? तो पोषण अभियान के अंदर है।
प्रधानमंत्री जी ने खुद बोला था कि हम पिछहत्तर ऐसे गांव अडॉप्ट करेंगे और उन्हें ट्रांसफॉर्म करेंगे। अब वो जो पिछहत्तर गांव हैं उनको पूरा का पूरा जो है किससे लिंक कर दिया गया है, Indian Council of Agriculture Research और Central Institute for Women in Agriculture ICAR and CIWA, इससे लिंक करके बोला गया है कि हम देखिए कि इन जगहों में ये जो ये जो गांव है ना पिछहत्तर, इनमें हम लोग न्यूट्रिशनल अवेयरनेस फैलाएंगे, एजुकेशन अच्छी करेंगे, बिहेवियरल चेंज लेके आएंगे, लोगों की मदद करेंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे, ट्रेडिशनल नॉलेज देंगे, माल न्यूट्रिशन के साथ अच्छे से लड़ेंगे, न्यूट्री गार्डन वगैरह ये सब, पोषण वाटिका, इन सब चीज़ों को हम इसमें लेके आएंगे। तो बहुत बिग बैंग चीज़ें इसमें जो है मतलब एम्स में ये जो जो ये ऑब्जेक्टिव हैं ये लेके आ रहे हैं। अब भारत और अगर माल न्यूट्रिशन को अगर आप देखेंगे तो एनएफएचएस के जो भी सर्वे हैं वो ये बताते हैं कि सिर्फ नौ ऐसे राज्य हैं, बाईस राज्यों में से नौ ऐसे राज्य हैं जिन्होंने स्टंटेड चिल्ड्रन और वेस्टेड चिल्ड्रन इसमें डिक्लिनेशन दिखाया है, बाकी किसी ने भी नहीं दिखाया है। और साथ ही साथ उनका ये रिसर्च ये भी बताता है कि अगर भारत एक डॉलर अगर न्यूट्रिशनल चीज़ों पे अगर खर्च करे, मतलब पॉलिसी मेकिंग और उसको मतलब लोगों तक पहुंचाए, थर्ड मील कनेक्टिविटी जिसे हम कहते हैं, तो एक डॉलर खर्च करने पर उन्हें चौंतीस से चालीस डॉलर के बीच का फायदा हो सकता है। ठीक, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया गया और ये माल न्यूट्रिशन चलता रहा तो भारत को जीडीपी का चार परसेंट का लॉस हमेशा सहने को मिलता रहेगा। तो बहुत बड़े बड़े थोड़े से ये आंकड़े हैं और दैट्स वाई गवर्नेंस मिनिस्ट्रीज इन चीज़ों को लेके आ रही है। अब ऐसा कुछ और इनिशिएटिव्स भी हैं जैसे प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण हो गया, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम हो गया, अनेमिक मुक्त भारत अभियान हो गया, इस तरीके के कुछ और भी मतलब खुद पोषण अभियान है, कुछ और भी इनिशिएटिव्स हैं जिसे भारत सरकार लॉन्च कर रही है। सो इसको आप ध्यान रखिएगा, nutrition small village initiative. Clear. चलिए अगली स्टोरी पे आते हैं, इंडिया स्वीडन इनोवेशन मीट। तो 26 अक्टूबर 2021 को भारत और स्वीडन ने अपना आठवां इनोवेशन डे जो है वो सेलिब्रेट किया। थीम क्या था? Accelerating India Sweden green transition. अब यहाँ पे ग्रीन ट्रांजिशन का मतलब समझिए, भारत ने बोला है, अभी ग्लासगो में हुआ था मीट, क्लाइमेट मीट, राइट। तो भारत ने बोला है कि हम जो है नेट जीरो एमिशंस कब तक अचीव कर लेंगे, 2070 तक। स्वीडन ने बोला है 2045 तक हम लोग जो है कर लेंगे। और साथ ही साथ ये दोनों देश जो हैं, जो इंडस्ट्रियल ट्रांजिशन प्रोग्राम है उसमें साथ मिलकर काम कर रहे हैं। And they have the joint action policy on circular economy, on health infrastructure and how to create wealth from the waste materials. इन सब चीज़ों पे इनके पास जो है, भारत और स्वीडन के पास क्या है, जॉइंट एक्शन पॉलिसी है जिस पे मिलकर काम कर रहे हैं। भारत और स्वीडन के बहुत अच्छे रिश्ते रहे हैं दोस्तों। 1948 से इनके बीच में डिप्लोमेटिक रिश्ते बनने शुरू हुए, उसके बाद से अब कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होती। आपके लिए छोटा सा सवाल में है, यहाँ पे मैंने नॉर्डिक नेशंस का नाम लिख दिया है। नॉर्डिक नेशंस कौन कौन से हैं? Sweden, Norway, Finland, Iceland, Denmark, पांच है। आप मुझे बता दीजिए कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज इनमें से कौन कौन से हैं। आपके लिए आज का बेहद आसान सवाल, name the Scandinavian countries out of these five countries, five Nordic nations, right. तो भारत और जो नॉर्डिक समिट हुआ था 2018 में हुआ था, स्वीडन के अंदर ही हुआ था। फिर स्वीडन पहली बार जो है पार्टी, स्वीडन ने भारत और नॉर्डिक जो बाल्टिक नेशंस का जो कॉन्क्लेव था उसमें पार्टिसिपेट किया। भारत उस, भारत ने इसको को चेयर किया पहली बार, नवंबर 2020 की ही बात है ये। फिर उसके बाद लीड IT यानी leadership group on industry transition, उसमें मैंने आपको बताया है कि ये मतलब साथ मिलकर काम कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें हैं। फिर India is Sweden's third largest trade partner after China and Japan in Asia. Asia में अगर बात करें तो चाइना और जापान के बाद स्वीडन का जो थर्ड अच्छा पार्टनर है ट्रेड के मामले में वो भारत है। Trade in goods and services has increased from USD three billion to USD four point five billion. तो बहुत अच्छी अच्छी इसमें बातें हैं। साथ ही साथ कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जो आपको ध्यान रखना है। सिक्स नेशन पीस समिट आपको ध्यान रखना है। तीन नेशंस तो यहाँ मैंने लिख दिए हैं, चार nation basically, Argentina, Greece, Mexico, Tanzania, fifth is India and sixth is Sweden. ठीक, तो 1980 में ये हुआ था न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट का जो इशू था उसको लेके। फिर 2013 में स्वीडिश प्रेसिडेंसी के दौरान भारत ने क्या किया था, आर्कटिक काउंसिल को ज्वाइन किया था as an observer at the Kiruna ministerial meeting. तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको दोस्तों ध्यान रखनी है एग्जाम के हिसाब से, हाईली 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 इंपॉर्टेंट है ये, राइट। और जो मैंने आप एक सवाल आपसे पूछा उसका आंसर आप कमेंट थ्रेड में ज़रूर दीजिए। Name the ex Scandinavian countries, right. Nordic तो मैंने आपको बता दिया, बाल्टिक भी बता दिया, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, राइट। चलिए ये मैप है नॉर्डिक नेशंस का। हम अपनी अगली स्टोरी पे आते हैं, that is the MP led scheme. तो बेसिकली क्या है कि कैबिनेट ने दोबारा से member of parliament local area development scheme, MP led जिसे कहते हैं, उसको दोबारा से रिस्टोर कर लिया है। 2021 से लेकर 2025 तक ये बिल्कुल चल रहा है फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के कार्यकाल के समय तक, दो साल के लिए, टू फाइनेंशियल ईयर्स 2020 एंड 2021, इसमें इसे सस्पेंड कर दिया गया था ड्यू टू द कोविड. उसके बाद ये कैसा स्कीम है दोस्तों, ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसे उन्नीस सौ तिरानवे में लाया गया था। Central sector scheme announce in 1993, year वगैरह थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। इसका मेन काम क्या था, आप खुद नाम से आप समझिए, member of parliament local area development. तो बेसिकली जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है उनकी अपनी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का पूरा जो देखभाल है, वहाँ पे जो भी विकास के पैमाने हैं जैसे drinking water, primary education, public health, sanitation, roads, ये सब किसका जिम्मा है, एमपी का जिम्मा है। तो वहाँ पे उनको क्या करना है, उनको कम्युनिटी एसेट्स जो है बना के देने हैं, वो भी ड्यूरेबल, नॉन ड्यूरेबल नहीं, ड्यूरेबल कम्युनिटी एसेट्स उन्हें बनाकर देने हैं। अब वो कैसे करेंगे, तो बेसिकली हर साल एमपी को पाँच करोड़ रुपए जो है रिसीव होंगे दो इंस्टॉलमेंट में, ढाई करोड़ एक बार, ढाई करोड़ एक बार। ये फंड्स जो है वो नॉन लैप्सेबल है। नॉन लैप्सेबल का मतलब आप यहाँ पे समझिए, नॉन लैप्सेबल का मतलब यह है कि मान लीजिए मुझे कुछ काम करना है, ठीक, और मैंने अपने फादर से बोला, सपोज कीजिए मुझे एक बिजनेस स्टार्ट करना है, अब मैंने अपने फादर से बोला कि पापा मुझे एक लाख रुपए चाहिए, मैं बिजनेस स्टार्ट करूँगा, ठीक है। उन्होंने बोला ठीक है बेटा, पचास हज़ार एक बार दूंगा, पचास हज़ार एक बार दूंगा। अब क्या है कि ये मैंने पैसा ले लिया, अब मैंने इसको काम किया। अब नॉन लैप्सेबल का यहाँ मतलब ये है कि मान लीजिए एक लाख में से मैंने खर्च किए साठ हज़ार, चालीस हज़ार नहीं किए, तो वो चालीस हज़ार गायब हो जाएंगे, वो सिर्फ उसी फिस्कल ईयर में यूज़ होने थे, वो अगले फिस्कल ईयर में यूज़ नहीं हो पाएंगे। ऐसा नहीं है कि नेक्स्ट ईयर मैं उस फोर्टी थाउजेंड का यूज़ कर पाऊंगा, नेक्स्ट ईयर उस फोर्टी थाउजेंड का कोई यूज़ नहीं होगा, वो लैप्स हो गए, नॉन लैप्सेबल, राइट। तो लोकसभा एमपीज, तो ये जो फंड्स इसके अंदर मिलते हैं एमपीज को, ये सारे के सारे क्या हैं, नॉन लैप्सेबल हैं, वो उसी साल तक यूज़ होते हैं, नेक्स्ट फिस्कल ईयर में आप उसे यूज़ नहीं कर सकते। Lok Sabha MPs have to recommend the district authorities projects in their Lok Sabha constituencies, while Rajya Sabha MPs have to spend it in the state that has elected them to the house. तो लोकसभा के जो मेंबर्स होते हैं वो तो चुन के आते हैं, उनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है। तो राज्यसभा के जो एमपी है, तो जिस राज्य से वो नॉमिनेट हुए हैं, इलेक्टेड हुए हैं, उस राज्य में वो पैसा जो है वो खर्च करेंगे। Nominated members of both Rajya Sabha and Lok Sabha can recommend works anywhere in the country. यह स्टेटमेंट आपको ध्यान रखनी है। This is a very key statement क्योंकि यूपीएससी एमपी लेड पर सवाल पूछ चुका है। अब सिग्निफिकेंस क्या है इसका? सिग्निफिकेंस मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ड्यूरेबल एसेट्स बनाना है, ये इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, और लोकल इकोनॉमी को बूस्ट करना है। जो लोकल जो विकास के पैमाने हैं, drinking water, sanitation, primary education, public health, इन सबको बेहतर करना है। अब इसमें जो इश्यूज उठ उठ के आते हैं वो ये आते हैं कि कैग ने बहुत बार बोला है कि यार फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है और जो आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन है वो तुम बहुत ज़्यादा ऊपर कर देते हो। फिर कोई सही से वैधानिक कानून नहीं है इस स्कीम को सपोर्ट करने के लिए, ठीक। तो इस तरीके के कुछ कुछ जो है इसमें इश्यूज जो है वो आ रहे हैं, और फिर इसमें मिसयूज़ भी कर लेते हैं कुछ एमपीज वगैरह, ऐसे आए हैं कुछ न्यूज़ वगैरह। तो ये इसके साथ कुछ की इश्यूज हैं, ये आप देख लीजिएगा। एमपी लेड स्कीम, राइट, काम कैसे करेगा? तो बेसिकली मॉस्पी के थ्रू इसमें सारा काम किया जाएगा और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी का इसमें, district authority is the implementing agency, जो इसके कलेक्टर्स हैं जो आप लोग बनेंगे, ठीक, तो करके दिखाएंगे कि स्पिरिट रखिए, बनना है आप सभी को IAS ऑफिसर्स। तो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी जो है वो इसमें क्या होगी, इंप्लीमेंटिंग एजेंसी होगी। हम चलते हैं आज की अपनी आखिरी स्टोरी की तरफ, that is जनजातीय गौरव दिवस। तो कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि 15 नवंबर को क्या होगा, जनजातीय गौरव दिवस जो है वो कोमेमोरेट किया जाएगा as a part of a year long celebration of 75 years of India's independence, right. तो एक अच्छा मूव है। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री खुद रांची में एक ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूजियम जो है वो इनॉग्रेट करने वाले हैं। 15 नवंबर और किस लिए ऑब्जर्व किया जाता है? It marks the birth anniversary of Birsa Munda, जिन्हें ट्राइबल कम्युनिटीज क्या करती है, भगवान मानती है, राइट। The Janjatiya Gaurav Divas will be celebrated every year to recognize the efforts of the tribals in the preservation of cultural heritage and promotion of Indian values of national pride, valor and hospitality. तो ये सारी इसमें चीज़ें हैं क्योंकि बहुत सारे जो ट्राइबल पीपल हैं, जैसे तमार से हो गए, संथल हो गए, खासीस हो गए, भील्स हो गए, मिजोस हो गए, कोल्स हो गए, तो इन सब के उत्थान के लिए और कहीं ना कहीं आपका जो विरासत है, जो सांस्कृतिक विरासत है, कल्चरल हेरिटेज है, वो भी कहीं ना कहीं बरकरार आपको रखना है। अब इनमें कुछ कुछ जो है ट्राइबल लीडर जो हैं काफ़ी फेमस फेमस, उस पर बात कर लेते हैं। बिरसा मुंडा है, 15 नवंबर 1875 को इनका जन्म हुआ, मुंडा ट्राइब से ये बिलोंग करते थे।
राइट। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लेट नाइनटीन सेंचुरी में इन्होंने मूवमेंट स्टार्ट किया था। उसके बाद दूसरे नंबर पे श्री अल्लूरी सीताराम राजू हैं। चार जुलाई अठारह को इनका जन्म हुआ। कहाँ पर हुआ? आंध्र प्रदेश में भीमावरम मोगालू में, ठीक। गांव का नाम क्या था? मोगालू। ये सब नाम याद रखिएगा। इस बार यूपीएससी ने मदनापल्ली पूछ लिया। I don't know why they just want to ask that kind of a question. Madanapalle, अब यार इसको कहाँ याद रखेगा कोई कि मदनापल्ली में रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है ट्रांसलेशंस की थी। Alluri is best remembered of the leading Rampa rebellion, ध्यान रखना है आपको, Rampa rebellion against the British in which he organise the tribal people of Visakhapatnam and East Godavari districts to revolt against the foreigners, right. Basic बात क्या होती है ना कि ट्राइबल लोगों की, कि ट्राइबल पीपल की जो थोड़ी सी मतलब चीज़ें होती हैं कि लूप होल्स हैं मेरे हिसाब से। जैसे क्या है, मान लीजिए कि कोई कंपनी पहुंची या ये ब्रिटिशर्स पहुंच गए, अब इन्होंने देखा यार इनको कोई नहीं पूछता, बिल्कुल कट आउट है ये, ना गवर्नमेंट बेनिफिट्स इन्हें मिल रही हैं, ना इनकी फ़ोटोज़ हैं, ना इनके राशन कार्ड्स हैं, ना ये वोट दे पाते हैं। ट्राइबल पीपल की बात कर रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल ट्राइबल पीपल की। तो क्या करते हैं कि लोग सोचते हैं यार इनका करो मिसयूज़ जितना हो सके, इनके पास कितनी अच्छी अच्छी लैंड्स हैं, ले लो सारा अपने अंडर में। तो तब तो ब्रिटिश सरकार थी, सोचो अब तो क्या कहते हैं सोशल मीडिया का ज़माना है तो फटाफट ट्विटर पे या कहीं से पता चल जाता है, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने तो सोचो कितना इनका दमन किया होगा। दैट्स वाई इनको खड़ा होना पड़ता है और that's why we are going to commemorate fifteen November as the Janjatiya Gaurav Diwas. फिर दूसरे भी हैं, एक सिद्धू और कान्हू मुर्मू हैं, इसको आप वीडियो को पॉज करके देख के पढ़ लीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट से दो साल पहले तीस जून अठारह सौ पचपन पचपन को दो संथल भाई थे, सिद्धू और कान्हू, उन्होंने दस हज़ार संथलियों को मतलब इकट्ठा किया और ब्रिटिश के खिलाफ जंग छेड़ दी, ठीक। तो ये कहीं ना कहीं ब्रिटिश को भी मतलब ब्रिटिशर्स को भी कहीं ना कहीं ये चीज़ें दिखाती हैं कि भारत को आप दबा नहीं सकते, भारत के लोगों को आप दबा नहीं सकते, राइट। चलिए, ये है बिरसा मुंडा जी और ये है सिद्धू और कान्हू, और इसका नाम, इनका नाम आप बता दीजिए कि ये कौन है, ठीक। हम आते हैं अपने एमसीक्यूज की तरफ। आज का पहला सवाल दोस्तों भाषा संगम इनिशिएटिव से है। हमने भाषा संगम इनिशिएटिव को अपने P.I.B के सेशन में कवर अप किया है। जो लोग P.I.B के सेशंस को डेली फॉलो नहीं कर रहे हैं उनसे एक विनम्र विनती है कि आप फॉलो कीजिए, आपको ये पूरी तरीके से मदद करने वाला है। तो स्टेटमेंट कौन कौन से हैं? It is an initiative of the Ministry of Education to teach basic sentences of everyday usage in eighth schedule languages only. It has been launched under the Ek Bharat Shreshtha Bharat initiative. कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है ये आपको बताना है। दूसरा सवाल है कि हाल फिलहाल यूनेस्को ने अपने creative city for crafts and folk arts के तहत एक शहर को पिक किया है, उस शहर का नाम क्या है? भारत के एक शहर को पिक किया है, क्या नाम है? हमने इसको भी डिस्कस किया था। तीसरी स्टोरी है लीड्स रिपोर्ट के हवाले से, लीड्स 2021 रिपोर्ट। ये report ministry of commerce and industries द्वारा लागू की जाती है। दूसरा, Tamil Nadu has retained the top spot in logistics and logistics ranking for states. So basically बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है। कल जो हमने तीन सवाल लिए थे दोस्तों, उनका आंसर देने का समय आ चुका है। ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स इसको कौन लॉन्च करता है? So this has been released by Harm Reduction Consortium. तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में आ सकता है। साथ ही साथ हमने गैंजेटिक डॉल्फिन्स पे सवाल लिया था। दूसरा, river Sutlej a tributary of Indus is the only habitat of Indus river dolphin in India, जो कि टोटली गलत है, राइट। इंड रिवर सतलज नहीं है ये, ये रिवर ब्यास है। क्या है? रिवर ब्यास है। This is river Beas, B E A S, Beas, river Beas. दूसरा, Gangetic dolphin can only live in fresh water, this statement is completely right. Irrawaddy dolphin is only found in the Irrawaddy river in Myanmar, so this is again wrong. ध्यान रखना है, ये जो ओनली वर्ड है ना, इसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। So this is again wrong. Irrawaddy dolphin जो है तीन नदियों में पाई जाती हैं, कौन कौन सी? महाकम, मेकोंग और अय्यारवड़ी, यहाँ पे ये पाई जाती है, ठीक। तो इसमें इनकरेक्ट कौन कौन से हैं? तो one and three, so the correct option here is option B. तीसरा सवाल हमने समुद्रयान मिशन के ऊपर लिया था। It is the India's first manned ocean mission for deep ocean exploration. This statement is completely right. It is a part of deep ocean mission, this is also right. It is an initiative of Ministry of Science and Technology, this is wrong. This is an initiative of Ministry of Earth and Sciences, M O E S. Clear? चलिए, पीटी के सब्सक्रिप्शन COURSES ऑन है दोस्तों, आइए खुद को एनरोल कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। साथ ही साथ दोस्तों को भी कराइए। बहुत अच्छे अच्छे यूपीएससी के COURSES हैं आपके लिए, ज्वाइन हो जाइए। सिविल तपस्या के पोर्टल का पूरा पूरा यूज़ कीजिए, ये आपके लिए एक वरदान है यूपीएससी की परीक्षा को क्लियर करने के लिए। हम मिलेंगे अगले सेशन में, टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।